गुड मॉर्णिंग आलफ यू आज मैं आप सभी को ये वाल हैंडिंग बनाना बताऊंगी ये बनाना बहुत ही आसान है और इसके लिए हमें कुछ भी खरीबने के आप प्रक्तर नहीं है इसे हम घर के फालतू चीजों से ही बना सकते हैं इसे बनाने के लिए जो चीजे हमें चाहिए वह हमारे घर में ही उपलब है और ये चीजे में आपको बता दो जिन्हें हमें इसको बनाने खे लिए चाहिए सबसे पहले तो हमारे घरों में बहुत सारे सारी के दब्बे शॉट के डब्बे या बहुत सारे ऐसे डिब्बे हमारे घर में हमें साते रहते हैं तो पर दो के बाद हमें सीज़ क्याओ शकता है और हमें कुछ सेंड स्टोन चाहिए जो हमारे बिल्डिंग मैटेरियल के अंतरगर आते हैं इसे हम लेंगे आप पूछ प्रस लेंगे कुछ सलर हम लेंगे पेविको यह और कुछ फूलो डलिया मेरी अब मेंने नियेए आप पूलो के डलिया ले सके हैं या लपडि के छोटे-छोटे कोई भी इससरह के प्ले डालिया अप ले सकते हैं सबसी साफ से नमें झिबे में लगाएंगे आर प्रांद को लगा करेंगे इस साथ बात अक्छी से हम साथ चरद एक़्क इक्वल साइज में से हम टेस्ट करेंगे फिर इफिर हम जो हमने ब्रांचे से लिए हैं इंडाली ओं को हम लगाएंगे इंडाली ओपर हम टारे को लगाएंगे इसे हम इसमें से चिपका देंगे इसे हम टत्रक सूफने के लिए छोड़ वेंगे फिर हम पत्थरों पर पैविकोल लगाएंगे और इसे हम यहां इसे चिपकाएंगे बागी के स्टों ही हम इसी तरह से लेंगे और इसे इस पर किपकापे चले जाएंगे इस तरह से हमिंगे को कुछ चिपकाश्यक्त किपकाश्यक्त इस तरह से बना लेंगे अर इडंटियों को हम अपने मान पसंद कलर्स से कलर कर लेगे जो भी आपको कलर पसांजों आपकों से इसको कलर कर सकती है इस तरह से हमें इडंटियों को रंगो की सहाचा से कलर कर लेंगे इस तरह से ये कलर कम्प्रीट हो गया और हमारा ये सुन्दर सतीमिरी भी बन करके तयाग हो गया और स्कात्र से कलर ली गया आप इसे अपने पसंद पसंद में तो इसमें और इस्टराल लगा सकते हैं मैं अको आप Isa आइ तो अपने इच्शाम स्साद और इस्टराल लगा सकते हैं खराशे है इस तरह से हमारे ये संदर वाल होगी बन कर तयार हो गया इसे आप दिवाल पर लगा सकते हैं या इसे करने आप रख भी सकते हैं उमीद है आप सभी एको बहुत पसंद आया हो का थैंक यू कर दो